नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं एक राष्ट्र और एक राशन कार्ड योजना ये क्या है, यानी one nation one ration card. इस योजना के फायदे क्या हैं, नुकसान क्या हैं, क्या क्या चुनौतियां इसके सामने आएंगी, क्योंकि अभी हाल ही में आसाम जो है वो 36th state बना है, राज्य बना है जिसने अपने यहाँ पर one nation one ration card की योजना को लागू कर दिया है, जिसके चलते पूरे देश के अंदर हम ये कह सकते हैं कि one nation one ration card जो है वो अच्छी तरह से इम्प्लीमेंट हो गया है। सभी केंद्र शासित प्रदेश के अंदर बात कर लूँ, सभी राज्य के अंदर बात कर लूँ, सब जगह पर one nation one ration card जो है वो इम्प्लीमेंट हो चुका है। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर। अब बात करते हैं one nation one ration card की। अभी जैसे ही असम जो है वो 36th जो स्टेट बना है जिसने यहाँ पर अपने, मतलब कि ये 36 आप कहें कि हमारे यहाँ पर 36 राज्य हैं ही नहीं भाई, 36 राज्य बात यहाँ पर ऐसे हो रही है, केंद्र शासित प्रदेश और स्टेट मिलाकर दोनों को ऐड करके बात हो रही है। तो 36 नंबर आया है असम का, जिसने यहाँ पर ONORC जो है यानी one nation one ration card को लागू किया है। अब पूरे देश में ये हम कह सकते हैं कि सभी राज्यों ने और केंद्र शासित प्रदेशों ने सफलतापूर्वक जो है वो लागू किया है। अब ONORC यानी one nation one ration card योजना का जो लाभ है, इसका फायदा उठाने के लिए, मतलब इसके लाभ का फायदा उठाने के लिए, लाभ उठाने के लिए सरकार ने एक एप्लीकेशन भी लॉन्च किया है जिसका नाम है मेरा ration card. Mobile application launch किया। और ये जो एप्लीकेशन है वो जितने भी बेनिफिशरीज हैं जो one nation one ration card से, यानी जो राशन कार्ड से लाभ उठाते हैं, उनको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। एक इन्फॉर्मेशन, रियल टाइम इन्फॉर्मेशन उनको मिलने वाली है। साथ साथ ये जो एप्लीकेशन है वो 13 भाषाओं के अंदर इसको उपलब्ध कराया गया है। अभी आपने देखा होगा कोविड-19 के टाइम जो है पिछले 2 वर्षों के दौरान one nation one ration card की योजना ने पूरे देश के अंदर जो एक तरीके से NFSA यानी कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट जो है, इसके तहत काफ़ी सारी जो बेनिफिशरीज हैं, जो प्रवासी जो बेनिफिशरीज हैं यानी माइग्रेंट वर्कर्स हैं, उनको काफ़ी ज़्यादा हेल्प हुई है इस स्कीम से। अब परिचय की बात कर लेते हैं। What is ONORC यानी one nation one ration card, ये क्या है? आप अगर इसके नाम से अगर समझे, वन नेशन यानी एक राष्ट्र और एक ही राशन कार्ड, यानी कि आपके पास एक राशन कार्ड है और आप उसको भारत में कहीं पर भी यूज़ करें और उसके बिहाफ पर आप किसी भी दुकान पे जाकर, मतलब कि जो एक होती है ना फेयर प्राइस शॉप जिसको बोलते हैं, FPS जिसको बोला जाता है, उस शॉप पे जाकर आप अपना बकाया राशन या फिर आपको जितनी रिक्वायरमेंट है उतना राशन आप वहां से ले सकते हैं, किसी भी जगह पे जाकर, भारत के किसी भी जगह पे जाकर। तो उसको फायदे में रखते हुए one nation one ration card को बनाया गया था। और इस योजना के तहत जो है प्रवासी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम यानी migratory national food security act 2013 के जो लाभार्थी देश में कहीं पर भी अपनी पसंद के किसी भी उचित मूल्य की दुकान यानी फेयर प्राइस शॉप, वहां से अपने हिस्से का जो खाद्यान्न है जो उनके कोटे में आता है, जितना वो खाना उनके कोटे में आता है वो उसको खरीद सकते हैं किसी भी हिस्से में, देश के किसी भी हिस्से में। क्या इससे पहले नहीं होता था? नहीं, इससे पहले नहीं हुआ करता था। उनको एक फेयर शॉप यानी कि वो अपने एरिया के अंदर ही, जैसे कि ये ए नाम का कोई व्यक्ति है, ये माइग्रेट होके इस शहर में आ गया। अब यहाँ पर ये को अपने राशन कार्ड दिखाकर यहाँ पर कोई शॉप होती होगी, इस शॉप से वो सामान नहीं खरीद सकता, इसको खरीद सकता था, यानी पहले की बात होती थी। अब ये इसको क्या होता था कि इसको अपने ही एरिया में कोई एक जो शॉप है वो अलॉट की हुई होती थी। अब यहाँ से ये जो था अपने राशन को खरीद सकता था। लेकिन one nation one ration card से क्या है, वो भारत के किसी भी जगह पर जहाँ पर फेयर प्राइस शॉप है वहाँ से अपने जो खाद्यान्न है, जो उसका कोटे का जो खाद्यान्न है वो खरीद सकते हैं। और यह प्रणाली उनके लिए सबसे ज़्यादा, यानी कि जो स्कीम है वो उनके लिए सबसे ज़्यादा उपयोगी है जो क्या करते हैं, जो माइग्रेंट होते हैं, अपना घर छोड़ देते हैं, दूसरी जगह पे जाते हैं कमाने के लिए, तो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है ये। अब one nation one ration card जो है इसको एक तरीके से इनिशिएट कर दिया गया था 2019 के दौरान। अब यहाँ पर जो इसके ऑब्जेक्टिव हैं यानी कि जो इसका उद्देश्य है, जो इसके गोल हैं, उनके बारे में बात कर लेते हैं। सभी NFSA जो बेनिफिशरीज हैं उनको जो मौजूदा राशन कार्डों को पोर्टेबल की सहायता से, यानी पोर्टेबल हो गया ना कि अभी यहाँ पर ए जो व्यक्ति था वो अपनी जगह के बजाय अगर वो कहीं और दूसरी जगह पे गया हुआ है, फॉर एग्जांपल वो यहाँ पर कहीं पर भी, माने कि उत्तर प्रदेश से था वो दिल्ली में आया हुआ, तो दिल्ली में जाकर वो अपना राशन खरीद सकता है। तो एक पोर्टेबिलिटी आ गई उसके पास, तो पोर्टेबिलिटी की सहायता से वो अपना जो खाद्यान्न है वो वहाँ से खरीद सकता है। और यहाँ पर उनकी पसंद के किसी भी उचित मूल्य की दुकान से, मतलब कि उनको लगता है कि मुझे यहाँ से FPS, यानी जो यहाँ ध्यान रखना इसकी शॉर्ट फॉर्म यूज़ करेंगे हम, FPS fair price shop, इसको हम यूज़ करेंगे, तो वो किसी भी फेयर प्राइस शॉप से जाकर अपनी जो उसके सब्सिडाइज जो खाद्यान्न है उसको चाहे वो बचा हुआ है, चाहे वो उसे पूरा खरीदना है, वो वहाँ से खरीद सकता है। और इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प होने वाली है जो माइग्रेंट वर्कर है, जैसे मैंने कहा। अब यहाँ पर ये क्या है कि जो परिवार के सदस्य हैं वो अपनी पसंद की उचित दर दुकान यानी कि FPS से FPS से, चाहे वो उनके मूल स्थान पर हो या फिर वो भारत के किसी भी स्थान पर हो, चाहे उनके पास बचा हुआ शेष खाद्यान्न बचा है या अपनी आवश्यक मात्रा के जो खाद्यान्न है वो वहाँ से उठाने में सक्षम हो सकेंगे। इसका उद्देश्य ये है ONORC का। अब इसका महत्व हम बात कर लेते हैं। देखिए, भारत के अधिकार को, भोजन के अधिकार को सक्षम बनाना। देखिए, इससे पहले जैसे मैंने कहा, ये जो राशन कार्ड का अभी हाल ही में जो इम्प्लीमेंट किया गया है, जो 36वां राज्य जो बना है असम जो है, इससे पहले क्या होता था, ONORC से पहले कोई भी व्यक्ति यहाँ पर उसको जो राशन कार्ड बनाता था वो अपने एरिया के अंदर बनाया करता था, तो वहाँ पर उसको FPS provide करवाई जाती थी कि इस शॉप से जाकर तुम अपना खाद्यान्न जो है वो ले सकते हो, जो भी तुम्हारी सब्सिडी के अंदर आता है वो तुम यहाँ से खरीद सकते हो। अब इसके बाद क्या हुआ, ONORC के लागू होने के बाद यदि कोई लाभार्थी किसी दूसरे स्थान पर जाकर, मतलब कि वो पलायन करता है, क्योंकि उसको जॉब के लिए ऑब्वियसली जाना पड़ता है, हम हमारे देश के अंदर देखते हैं और बहुत बड़ी मात्रा में लगभग एक तिहाई पॉपुलेशन जो है वो पलायन करती है हमारे देश के अंदर एक जगह से दूसरी जगह पर, तो वहां पर उनके लिए फायदेमंद हो गया। अब ONORC जो है वो सामाजिक के लिए, अब देखिए सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर इनके लिए है कि एक जो भौगोलिक बाधा थी, यानी कि जियोग्राफिकल हिंड्रेंस जो आती थी कि भाई अगर मैं अपनी जगह छोड़कर दूसरी जगह पे जाऊंगा, मुझे राशन की जरूरत पड़ेगी तो मैं कैसे खरीदूंगा, तो वो उसको दूर कर दिया गया है इस स्कीम के अंदर। अब हमारी जो अगर आप ये आबादी देखें ना, आबादी का लगभग 1/3 भाग को समर्थन, मतलब कि देखिए देश में लगभग 37% जो जनसंख्या है वो प्रवासी श्रमिकों की है। मतलब कि आपने देखा हो कि हरियाणा, पंजाब, यहाँ पर उत्तर प्रदेश से, बिहार से आते हैं, या फिर हम कहें कि वो महाराष्ट्र में जाते हैं, तो कितनी बड़ी जनसंख्या के अंदर जो है वो प्रवासी हैं, माइग्रेंट वर्कर्स हैं। तो यहाँ इनके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये योजना। अब रोजगार के कारण ऑब्वियसली उनको जाना पड़ता है। अब रोजगार जाने के लिए वो दूसरी जगह पे जाएंगे तो उनको दूसरा राशन कार्ड बनाना पड़ता था, तो इससे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम उनको क्रिएट होती थी। अब ऐसा नहीं है, अब पोर्टेबिलिटी आ गई है, आपके पास राशन कार्ड है, आपका जो राशन कार्ड है वो आधार कार्ड से लिंक है, वो स्मार्ट कार्ड से लिंक है, तो वो आप आसानी से वहाँ पर अपना बकाया राशन जो है वो खरीद सकते हैं वहाँ पर। क्लियर। अब यहाँ पर एक अच्छी चीज़ इससे जो होगी, एक तो ये होगी जो पोर्टेबिलिटी आ गई, कोई भी इंसान कहीं पर भी जाकर भारत के अंदर अपना जो बकाया जो राशन है वो खरीद सकते हैं। एक इससे लीकेज जो है वो कम होने वाली है। लीकेज इन the sense कि भाई आपको पता नहीं चलता था कि एक व्यक्ति ने एक राशन कार्ड कहीं बना रखा है, दूसरा राशन कार्ड कहीं और बना रखा है, तो एक डुप्लीकेशन जो होती थी हमारे सामने वो खत्म हो जाएगी, क्योंकि अब इससे जो है वो आधार कार्ड से लिंक है तो भैया वो दो दो राशन कार्ड उसे लिंक नहीं कर पाएगा, तो पहचान हो पाएगी इससे।
तो यानी कि इसके अलावा ये योजना जो है वो आधार और बायोमेट्रिक से लिंक है, यानी कि अब भ्रष्टाचार की अधिकांश संभावनाएं दूर हो जाती हैं, इससे ट्रांसपेरेंसी और आ जाती है। और यहाँ पर एक जो तरीका की बात बोली गई है, सामाजिक भेदभाव को कम करना, यानी कि रिड्यूसिंग सोशल डिस्क्रिमिनेटिंग। एक तो किसी दूसरी जगह से आना, वहाँ पर उनको प्रोवाइड मत करना, मतलब कि राशन प्रोवाइड मत करना, तो यहाँ पर एक तरीके से वो कम हुई क्योंकि अब उनका एक यहाँ पर हक बना दिया गया है कि अब स्कीम लागू कर दी गई है, इसके तहत कोई भी व्यक्ति कहीं से भी आया हो वो FPS पे जाकर अपना बकाया राशन जो है वो वहां से खरीद सकता है। अब इसके सामने चुनौतियां क्या आ रही हैं, एक जो एक्सक्लूजन एरर जो इसके अंदर आ रहा है, क्योंकि आज की डेट में हम देख रहे हैं कि सभी के सभी जो हैं वो अभी भी आधार कार्ड उनके पास नहीं है, वो आधार कार्ड से लिंक नहीं है, जिससे क्या है कि उनको अपना जो राशन है वो मिल नहीं पा रहा है, वो वंचित रह पा रहे हैं। तो एक ये समस्या हमारे सामने आ रही है। दूसरी इसके पास जो एक समस्या है वो डोमोसाइल बेस है। डोमोसाइल आपने पता हो कि आप अगर उत्तर प्रदेश के हो तो आपको वहाँ का एक डोमोसाइल बनाना पड़ता है, ये बताने के लिए कि मैं उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता हूँ, चाहे हरियाणा से हो तो हरियाणा का डोमोसाइल होता है। एक तरीके से वो एक पहचान पत्र होता है उस स्टेट के लिए कि भाई आप उस स्टेट से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारी आज की डेट में स्कीम ऐसी हैं जो डोमोसाइल से लिंक हैं, तो ये कहा जा रहा है कि उनको भी दूर किया जाना चाहिए ताकि वो डोमोसाइल से लिंक ना होकर एक तरीके से वो लाभ उठा सकें कहीं पर भी। तो एक डोमोसाइल का यहाँ पर बोला गया है कि उस चीज़ को भी दूर किया जाए। अब इसके अलावा जो FPS है, ये एक जेन्युइन पॉइंट, देखिए पिछले जो दो पॉइंट है वो मुझे इतने ज़्यादा स्टिक नहीं लगे, मतलब कि यहाँ पर हम नहीं कह सकते वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, लेकिन ये काफ़ी एक इफेक्टिव पॉइंट हम कह सकते हैं FPS पर आपूर्ति बाधित होना। अब यहाँ पर एक बड़ा ही जेन्युइन पॉइंट है कि कोई ए व्यक्ति जो है वो अपना राज्य छोड़कर मतलब कि यहाँ पर बी में आ गया हो, एक मिनट, यहाँ पर बी राज्य के अंदर आ गया हो, अब यहाँ पर ए राज्य को छोड़कर बी राज्य में आ गया हो। अब यहाँ पर वो क्या कर रहा है, यहाँ पर उसके FPS यहाँ से वो सामान ले रहा है और यहाँ पर भी दूर से और कोई मैं कह सकता हूँ कि कोई और व्यक्ति भी यहाँ पर आए हुए हैं। मान लीजिए कि ये दिल्ली है, अब दिल्ली है, कोई उत्तर प्रदेश से, कोई हरियाणा से, कोई राजस्थान से इस यहाँ पर इस एरिया के अंदर आए हुए हैं और यहाँ पर जो FPS है अब इसके ऊपर दबाव बढ़ने लगेगा क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा के अंदर इनको आपूर्ति करवानी पड़ेगी। तो ये देखा जाए तो कहाँ पर कमी, कहाँ पर जो है वो एक तरीके से ज़्यादा एक कहेंगे कि कहीं पर भी लोग कम पहुँचेंगे, कहीं ज़्यादा लोग ज़्यादा पहुँचेंगे, तो इससे एक ये प्रॉब्लम भी निकल के आने वाली है क्योंकि जो FPS है उसको प्राप्त उत्पादों का मासिक कोटा कठोरता से उसे संबंध लोगों की संख्या के अनुसार सीमित रखा गया है कि यहाँ पर इतनी संख्या के अंदर है, लेकिन आने वाले टाइम में यहाँ पर और भी पहुँच रहे हैं, जिससे आने वाले टाइम में भी प्रॉब्लम हो सकती है। खैर ये एक तरीके से हम कह सकते हैं कि एक टेम्पररी प्रॉब्लम है, ये धीरे धीरे सरकार जो है वो इसका कोई ना कोई इलाज ढूंढ भी लेगी। खैर ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब योजना का अब तक कैसा प्रदर्शन रहा है इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, यह देश की अपनी एक पहली एक देख सकते हैं तो एक सिटीजन सेंट्रिक इनिशिएटिव है भारत में, जिसे अगस्त 2019 के अंदर इसको शुरू किया गया था और बहुत तेज़ी से ये फैली थी, बहुत तेज़ी से इसने काम किया था। 80 करोड़ जो बेनिफिशरीज हैं इनको कवर किया था इस योजना के तहत। और आप जानकर हैरान होंगे 2019 के अंदर जो पोर्टेबिलिटी के माध्यम से जो राशन, जो सब्सिडाइज जो राशन है वो खरीदा गया था, जो लगभग 40 करोड़ की उसकी 40,000 करोड़ की उसकी जो कीमत आंकी गई वो 71 करोड़ रुपए नहीं है, ये 71 करोड़ हम कह सकते हैं कि पोर्टेबल ट्रांजेक्शन हुए हैं यहाँ पर, ये गलत लिखा गया। और वर्तमान में लगभग हम कह सकते हैं कि 3 करोड़ पोर्टेबल मासिक औसत लेन देन दर्ज किया गया है। कि मतलब कि कोई जो हम कह सकते हैं कि जो माइग्रेंट लेबर हैं वो पोर्टेबल, इसी पोर्टेबल स्कीम का फ़ायदा उठाकर वो राशन परचेज कर रहे हैं FPS से। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। यानी कि जो NFSA है, जो एक हमारे सामने PMG यानी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना है, इसका वो फ़ायदा उठा पा रहे हैं। अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए, आने वाले टाइम में जो इमरजेंसी अगर वो होती है तो एक अल्टरनेटिव भी निकाला जाए यहाँ पर कि जो एक कमज़ोर वर्ग हैं तो उन तक कैसे जो खाद्यान्न है वो पहुँचाया जाए। साथ ही साथ बोला गया है कि आपने जो one nation one ration card बनाया है, जिसके तहत कोई व्यक्ति भारत के अंदर किसी भी FPS पे जाकर अपना जो बकाया राशन है या फिर पूरा जो राशन है वो वहाँ से परचेज कर सकता है। तो ऐसे ही यहाँ पर कुछ और चीज़ें भी करनी चाहिए, जैसे एक समेकित बाल विकास योजनाएं हैं, मिड डे मील है, टीकाकरण है, स्वास्थ्य देखभाल है और अन्य भी सुविधाएं, इनकी भी पोर्टेबिलिटी की अनुमति देनी चाहिए। लंबे समय से PDS प्रणाली को full proof food coupon system और डायरेक्ट जो बेनिफिशियल है वो एक तरीके से प्रतिस्थापित किया जा सकता है। मतलब कि यहाँ पर बोला गया है कि PDS को एक ऐसा सिस्टम लाना चाहिए कि वो कूपन प्रोवाइड करवाए। अब कूपन प्रोवाइड यानी कि उन लोगों के जो गरीबी रेखा से नीचे वो कूपन यहाँ से ले और वो भारत के अंदर कोई भी जो एक किराना स्टोर है वहाँ पर जाकर चावल, दाल, चीनी, तेल उस कूपन के माध्यम से वो खरीद फरोख्त कर सकें। तो ये बात बोली गई है। एक काफ़ी अच्छा पॉइंट ये भी है हमारे सामने। खैर, उम्मीद करता हूँ कि ये कंप्लीट टॉपिक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की PDF download कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर सकते हैं चैनल को एज वेल एज वीडियो को भी। Thank you for watching this video.